हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने लीगल चैनल में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम कुछ कॉन्सेप्ट्स अपने क्लियर करेंगे। लिटिगेशन में सबसे बड़ी प्रॉब्लम पता है क्या होती है? आप किसी से भी बात कर लो, उसके मन में कम से कम दस ओपिनियन होती है, क्योंकि बहुत सारे दोस्त, बहुत सारे रिलेटिव जो कि अपने अपने हिसाब से उसको गाइड करते हैं। बहुत सारी चीजें होती हैं जो गलत होती हैं उनमें से, क्योंकि रिलेटिव, दोस्त या कोई और व्यक्ति वो कोई लॉयर नहीं होते और कई बार होता है कि केवल उनके मामलों में जो हुआ उनके आधार पर ही वो आपको गाइड कर रहे होते हैं। लेकिन हर मामले में परिस्थितियां अलग होती हैं, आप जानते हैं। और वैसे भी कोर्ट के अंदर जब आप जाते हैं वहां पर प्रैक्टिकली क्या होता है वो एक डिफरेंट चीज होती है। इसलिए आपको अपने जो कॉन्सेप्ट हैं वो क्लियर हमेशा रखने चाहिए। कई बार गाइडेंस में भी आता है कि सर मैंने दस लोगों से बात करी, दस लोगों ने दस अलग अलग तरह की गाइडेंस दी। देखो, बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो हमारे चैनल से पिछले चार चार पांच पांच साल से जुड़े हुए हैं और मैं ये मानता हूं कि जब उनसे बात होती है तो एक अलग ही लेवल पे होती है, क्योंकि उनको सारे के सारे कॉन्सेप्ट्स क्लियर होते हैं। लेकिन बहुत से लोग ऐसे भी हैं जिनके ऊपर मामला अभी अभी दर्ज हुआ है, जिन्होंने अभी पांच ही दिन हुए हैं चैनल देखना शुरू किया है, या जो बिल्कुल जस्ट अभी नए नए हमसे जुड़े हैं, ज्यादा उनको नॉलेज नहीं है, पता नहीं है। ऐसे मामलों में गलत स्टेप लेने की संभावनाएं बहुत ज्यादा हो जाती हैं। मेरे सामने भी ऐसे कई मामले आते हैं कि हम उनको कहते हैं कि भाई ऐसा है, आपकी Chargesheet फाइल हो गई, आप एक काम करो quashing में जाओ। वापसी जवाब ये मिलता है कि सर हमें तो ये बताया जा रहा है कि जब Chargesheet फाइल हो जाती है आप quashing में जा ही नहीं सकते। अब ऐसे हजारों के हिसाब से मामले होंगे जो हमने फाइल किए होंगे Chargesheet के बाद quashing के। और एक बहुत सिंपल सा लॉजिक है, बहुत सिंपल सा कॉन्सेप्ट है जो मेरे को लगता है कि सभी को क्लियर है, लेकिन इसके बावजूद भी बहुत सारे लोग आज के समय पे ऐसे हैं जो Chargesheet के बाद quashing में इसलिए नहीं जाते क्योंकि उनको लगता है कि Chargesheet के बाद quashing में जा नहीं सकते। तो आप लोगों की जानकारी के लिए मैं बता दूं, ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने यहां पर फिर से इस बात को क्लियर किया है कि Chargesheet के बाद भी आप quashing में जा सकते हो, उस पर किसी प्रकार की रोक नहीं है। अगर Chargesheet लग गई है तो इससे किसी प्रकार की रोक नहीं लगती कि आप quashing में नहीं जा सकते हैं। बल्कि सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा कि इससे कानूनी प्रक्रिया के दुरुपयोग को रोकने के लिए न्यायपालिका की जिम्मेदारी मजबूत होती है। तो यानी सिंपल है, अगर आपकी Chargesheet फाइल हो गई तो आपको जाना है, आप जा सकते हैं, आपके लिए रास्ता बिल्कुल खुला है, कोई रिस्ट्रिक्शन आपके ऊपर नहीं लगी। ऐसी दोस्तों कई सारी चीजें और भी होती हैं, कई सारे लोगों के कॉन्सेप्ट और भी होते हैं। जैसे कि भी रिसेंटली मेरे पास एक मामला आया था, उसमें लड़की और लड़के दोनों के रजनेश नेहा के एफिडेविट एक मेंटेनेंस केस में फाइल हो गए और लड़की ने अपना एविडेंस फाइल कर दिया, यानी इंटरिम पर सुनवाई हुई नहीं। तो उसका कहना था सर क्या ऐसा हो सकता है? मैंने कहा बिल्कुल हो सकता है, अच्छी बात है, हो रहा है, क्योंकि आपके लिए तो फायदा ही इंटरिम नहीं बंधा। भाई उन्होंने इंटरिम पे आर्ग्यूमेंट किए बिना अपना एविडेंस फाइल कर दिया, अब क्रॉस चल रहा है उसमें, तो आप आगे बढ़ाओ, सीधा फाइनल होगा मामला। अगर इंटरिम लगता तो आपका तो कोर्ट में खड़ा होना मुश्किल हो जाता है, हर डेट पे इतने पैसे लाओ जितना एरियर बनाए, आप प्रक्रिया को झेल नहीं पाते। लेकिन अगर इंटरिम ही नहीं बना तो इससे बेहतर और क्या हो सकता है। तो ये कॉन्सेप्ट आपके क्लियर रहने चाहिए। वो बंदे ये क्या सोच रहे थे कहीं ना कहीं कि गलत हो रहा है मेरे साथ, जबकि ये सही हो रहा है उनके साथ। तो ऐसी अनेकों अनेक चीजें हैं। रिसेंटली एक म्यूचुअल डाइवोर्स की पिटीशन फाइल हुई, उस म्यूचुअल डाइवोर्स की पिटीशन में लड़के के ऊपर आरोप लगा दिए गए दो पैराग्राफ में।
लड़के ने भाई आरोप क्यों लगाए? तो लड़के को बताया कि भाई आरोप लगाने पड़ते हैं, ऐसी पिटीशन फाइल नहीं होती, और पिटीशन फाइल कर दी। उसके बाद मामला बिगड़ गया, सेकंड मोशन हो नहीं पाया। अब रिकॉर्ड पे आ गया कि लड़के ने क्रुएल्टी करी थी। सोचो कितना बड़ा पंगा पड़ गया। तो चाहे कोई पता नहीं, मतलब आप लोग किस उसमें रहते हो, सर हम पे तो दबाव डाला गया था इसलिए हमने फाइल कर दिया। अरे कौन दबाव डाल सकता है आप पे अगर आप मना कर दो? आप कह दो मैं फाइल नहीं कर रहा, कोई क्या कर लेगा सामने वाला? कोई दबाव नहीं होता ऐसा, दबाव लेते हो, अदरवाइज ऐसा कोई दबाव नहीं है जो आपको साइन करने को मजबूर कर दे, जो आपको कोर्ट में जज साहब के सामने बोलने को मजबूर कर दे yes I am ready for mutual petition. अगर म्यूचुअल पिटीशन आपके हिसाब से नहीं है, टर्म्स एंड कंडीशन आपके हिसाब से नहीं है, सीधा मना करो ना, नहीं करना। क्या जबरदस्ती है? कोई जबरदस्ती नहीं है, एक परसेंट भी बर्डन नहीं है, किसी प्रकार का दबाव नहीं है। ये तो आपके ऊपर है, आप दबाव में आते हो या कई बार आप ये सोचते हो बस बाहर निकल रहे हैं, निकल जाए किसी तरह से, जल्दबाजी होती है, उस जल्दबाजी में चीजें गलत होती हैं। फिर अगेन एक और कॉन्सेप्ट आता है कि सर मेंटेनेंस का मेरी वाइफ ने केस डाला हुआ है, अब मैं ऐसा करता हूँ अपने माँ बाप से मेंटेनेंस की पिटीशन फाइल करवा लेता हूँ अपने ऊपर, उसमें मेंटेनेंस बन जाएगा, मेरे को फायदा मिलेगा। एक परसेंट फायदा नहीं मिलेगा, केवल एक केस आप अपने ऊपर अननेसेसरी चलवाएंगे, उसकी लीगल फी पे करेंगे, टाइम खराब करेंगे, और बाद में कोर्ट में दूसरी पार्टी ने सिर्फ इतना कहना है सर जरा इसकी डेट तो देखो फाइलिंग की, जब इसके ऊपर मेंटेनेंस का केस आया उसके बाद इसने अपने माँ बाप से एक केस करवाया, तो इनका कॉल्यूजन है आपस में और दुर्भावनापूर्वक ये केस किया गया है, और कोर्ट ने हंड्रेड परसेंट इसको नेगेटिव कंसिडर करना है आपके लिए कि अच्छा वाइफ ने केस कर दिया उसके बाद याद आया माँ बाप से केस करवाना है, उल्टा आपकी छवि और नेगेटिव हो जाती है, लाभ तो किसी प्रकार का नहीं मिलता। तो इस प्रकार के जो कॉन्सेप्ट्स हैं, इस प्रकार की जो चीजें हैं, ये आपको पता होनी चाहिए। तो इस वीडियो का मकसद यही है कि ऐसे छोटे छोटे कॉन्सेप्ट्स मैं इसमें आपको क्लियर करूं, तो तीन चार पांच कॉन्सेप्ट जो मैंने बताए हैं इनको ध्यान में रख करके चलना। ऐसी और भी चीजें हो सकती हैं, वक्त वक्त पे मैं आपके लिए लाता रहता हूं, तो वीडियोस देखते रहो, stay tuned on my channel और अपडेट रहो। चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ मैं आपसे फिर मिलता हूं। तब तक के लिए good bye and thank you for watching, take care.